ये क्वेश्चन जो आपको दिख रहा है व्हाट्सएप के डाउट ग्रुप में आया है। क्या बोलता है देखते हैं। बोल रहा है कि in a town one male is married to one woman, मतलब एक का एक ही से शादी हो रहा है, पॉलीगामी नहीं है, ना ही पॉलीएंड्रोस है। फिर बोलता है कि 60% male and 40% female are married. इसका मतलब क्या हुआ? मतलब यही हुआ ना कि मेल का जो 60% है वह फीमेल के 40% के बराबर होना चाहिए, तभी ना हम बोलेंगे कि जितना मेल है उतना फीमेल होगा, जितना मैरिड मेल है उतना मैरिड फीमेल होगा, तभी ना आप बोलेंगे कि एक का एक ही से शादी हुआ है। आंसर है हाँ। तो मेल बाई फीमेल का जो रेशियो है या मेल बाई फीमेल हो गया आपका कितना, टू बाई थ्री। इसका मतलब हुआ अगर मेल का वैल्यू टू है तो फीमेल का वैल्यू थ्री है। आगे कैलकुलेशन करना हुआ तो क्यों ना इसको हम अच्छा नंबर ले लेते हैं, तो टू के जगह पे ट्वेंटी ले लेंगे एंड एफ के जगह पे थर्टी ले लेंगे। मेल एंड फीमेल हो गया, टोटल कितना होगा? तो आंसर आया कि टोटल तो हो गया फिफ्टी। अच्छी बात है। फिर हमें बताना है how much percent of people are unmarried. एक बात बताइए, अगर सिक्सटी परसेंट मेल मैरिड है तो अनमैरिड कितना होगा? अनमैरिड तो मेल के केस में फोर्टी परसेंट अनमैरिड होगा, ट्वेंटी का फोर्टी परसेंट हो जाएगा एट। फीमेल के केस में अगर हम अनमैरिड देखें तो सिक्सटी परसेंट फीमेल अनमैरिड होगी, ये हो गया एटीन। टोटल अनमैरिड पॉपुलेशन हो गया है ट्वेंटी सिक्स। परसेंटेज निकालना है, ट्वेंटी सिक्स अनमैरिड है फिफ्टी पे गुना का सौ, आंसर हो गया फिफ्टी टू परसेंट। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर थ्री या ऑप्शन नंबर सी बोलिए।
तो अगर ये वीडियो ने किसी भी तरह से आपको मदद पहुंचाई हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ पे सारे बेस्ट पीवाईक्यू का सोल्यूशन मिलेगा आपको डिटेल में। और अगर हम यहाँ पे कोई कॉन्सेप्ट डिस्कस करते हैं तो उठाएंगे बेसिक से, लेके जाएंगे टॉप तक। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए सॉल्यूशन के साथ और एक नए कॉन्सेप्ट के साथ।